हेलो स्टूडेंट्स, कंग्रेचुलेशंस, आपने NIACL AO pre clear कर दी है, जिसका मेंस बहुत जल्दी है और जिसके मेंस में डिस्क्रिप्टिव है। सो, मेंस का डिस्क्रिप्टिव अगर NIACL AO की बात करें तो ऐसे और लेटर है। Essay writing 20 marks, letter 10 marks. सबसे पहली चीज दिमाग में क्लियर फिट कर दीजिए कि एग्जाम में 30 मिनट का टाइम है, जिसमें 8 मिनट के अंदर मुझे लेटर टाइप करना है और सबसे पहला क्वेश्चन लेटर अटेम्प्ट करना है। अभी लेटर में जनरली 3 टॉपिक्स दिए जाते हैं, जिसमें से एक इनफॉर्मल तो दो फॉर्मल कंपलसरी नहीं है, बट अक्सर ऐसा ही होता है। फॉर्मल लेटर में चांस है कि दो में से एक लेटर तो भी आएगा कि यार इंश्योरेंस पॉलिसी क्लेम के लिए लेटर लिखो, चिट्ठी लिखो, मतलब एक इंश्योरेंस रिलेटेड तो लेटर डेफिनेटली आएगा आपको। या अपने फ्रेंड को सजेस्ट करो कि ये पॉलिसी काफी अच्छी है, खरीद ले, ओके, या अपने कस्टमर या क्लाइंट को पिच करो ये पॉलिसी को लेकर। So anything related to insurance word आएगा लेटर में एक, ठीक है, दो फॉर्मल एक इनफॉर्मल, लेकिन कोशिश करना कि आपको फॉर्मल लेटर ही लेना है। लेटर में ज्यादा दिमाग लगाना नहीं है बेटा, आपको जो उसका फॉर्मेट है वही फॉर्मेट को लेकर आगे बढ़ना है। 8 मिनट में लेटर हो जाना चाहिए। अब बारी आती है एसे राइटिंग की। एसे राइटिंग में सिंपल चीज है, 2 से 3 टॉपिक दिए जाएंगे, जिसमें से वेरी क्लियर है कि एक टॉपिक इंश्योरेंस रिलेटेड रहेगा, जैसे कि क्या इंश्योरेंस पॉलिसी खरीदनी चाहिए नहीं चाहिए, अगर मुझे इन्वेस्ट करना है तो मैं लाइफ इंश्योरेंस में करूं या किसी और इंश्योरेंस पॉलिसी में करूं। और एक जनरल टॉपिक होता है, जैसे जनरल टॉपिक्स पिछले टाइम जो पूछे गए थे वो था कि मदर टंग क्या हमें प्राइमरी स्कूल एजुकेशन में इंट्रोड्यूस करनी चाहिए या क्या स्कूल एजुकेशन मदर टंग में ही होना चाहिए। सेकेंड था Online Offline एजुकेशन रिलेटेड, तो मतलब दो भी बार जो देखा गया है इंश्योरेंस के पेपर्स में वो एजुकेशन रिलेटेड ऐसे टॉपिक आया जो जनरल है और एक इंश्योरेंस रिलेटेड हमेशा रहेगा। तो NIACL AO के डिस्क्रिप्टिव के लिए आपने करना चाहिए दो काम। सबसे पहले ssa का डिस्क्रिप्टिव राइटिंग ग्रुप है, जिसमें आप अजिंक्य सर, सर को बात करके एनरोल कर सकते हैं, ठीक है। एनरोल करने के बाद वहाँ डेली ना 3 चीजें आ रही है, लेटर, एसे और प्रेसी। तो आप लेटर और एसे की वहां से प्रैक्टिस कर सकते हैं, वहीं पर लिखकर पोस्ट कर दीजिए, आपको असेस होके मार्क्स के साथ आपके पर्सनल टेलीग्राम नंबर पे आपका आंसर की आ जाएगी, चिट्ठी आ जाएगी। और जहां तक रही बात दूसरा, तो बेटा सबसे पहले एक चीज याद रखिए, आप अगर बहुत पढ़ोगे तो ही कुछ लिख पाओगे। आपकी रीडिंग कम है तो आपकी राइटिंग वास्ट कभी नहीं हो सकती। आप ज्यादा से ज्यादा रीडिंग करने की कोशिश करिए। अब मैम हम रोज तो पढ़ते हैं द हिंदू, हम रोज तो पढ़ते हैं Times of India, Indian Express, नहीं वो न्यूज़पेपर मत पढ़िए। जब आपको पता है आपको इंश्योरेंस का डिस्क्रिप्टिव लिखना है तो आप गूगल पे जाइए, सर्च करिए वुमेन एम्पावरमेंट, यही दो वर्ड्स डालिए, बहुत सारे आपको आर्टिकल्स आ जाएंगे, वो पढ़िए, वो क्यों आ सकता है। Online education pros and cons, बहुत सारे आर्टिकल्स आ जाएंगे गूगल पे, वो पढ़िए, वो आपको काम आएगा, ठीक है। और प्रैक्टिस बहुत करिए। 8 मिनट में होना चाहिए लेटर, 2 मिनट में उसको क्रॉस चेक करना है आपको। आपको 20 मिनट जो एसे को दे रहे हैं आप, तो 20 में से 15 से 18 मिनट में एसे राइटिंग हो जाना चाहिए, 2 मिनट उसको रीचेक करना है।
रीचेक करते समय स्पेलिंग्स का बहुत ज़्यादा ध्यान दीजिए बेटा, क्योंकि टाइपिंग में स्पेलिंग मिस्टेक्स होंगे और वहीं सबसे ज़्यादा नंबर कटेंगे। दूसरा, बेसिक ग्रामर पे ध्यान दीजिए। अगर आप ऐसे टेक्निकल टॉपिक पे लिख रहे हैं जैसे इंश्योरेंस पॉलिसी पे, तो वहाँ टेक्निकल वर्ड्स ज़्यादा होने चाहिए। अगर आप ऐसे जनरल टॉपिक पे लिख रहे हैं लाइक विमेन एम्पावरमेंट, तो वहां पे ना कोशिश करिए कि सिनोनिम ज्यादा यूज करिए। Okay, people are trying hard enough to give women the status in the society that they deserve. अभी आपने एक बार पीपल बोल दिया तो पीपल की जगह पब्लिक बोलो, मासेस बोलो, गवर्नमेंट बोलो, यूज डिफरेंट वर्ड्स। वही पीपल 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 बार बार बोला तो वो एक ही वर्ड काउंट करेगा आपका। Getting this? So try to use synonyms when you're writing essay on a general topic. लेकिन अगर आप टेक्निकल टॉपिक पे ऐसे लिख रहे हैं तो बच्चा उसके लिए फिर आपकी वोकैबुलरी उतनी टेक्निकली अच्छी होनी चाहिए। Understood this point? तो आप दो चीजें करिए। सबसे पहले आप बहुत ज्यादा पढ़िए। आप जो एक घंटा दो घंटा न्यूज़पेपर पढ़ रहे हैं उसकी जगह पे आप जनरल टॉपिक्स मैं कुछ NIACL AO के डिस्क्रिप्टिव के डाल देती हूँ, एसे के टॉपिक्स। आप ssa के डिस्क्रिप्टिव ग्रुप पे वो टॉपिक्स चेक करिए, उसी को गूगल में डालिए, सर्च करिए, रीड करिए, write an essay and then you can give it to me. तो चेक इट, ठीक है? सो सबसे पहले read, read the relevant part, read the topics that are expected in the examination, उसके आर्टिकल्स पढ़िए, आर्ट उसके ऊपर ऐसे लिखिए, आप असेसमेंट के लिए भेज दीजिए। एंड डोंट वरी, NIACL का डिस्क्रिप्टिव बहुत ज़्यादा टफ नहीं होता। एक जनरल टॉपिक तो देगा ही देगा, एक टेक्निकल टॉपिक देगा। अगर आपको लगता है आपका टेक्निकल हैंड उतना स्ट्रांग नहीं है तो जनरल वाला पार्ट फिर आप अच्छा रखिए। लेटर पहले करना है, एसे राइटिंग बाद में। नेक्स्ट वीक में मंडे से लेकर फ्राइडे तक लगातार पांच सेशंस में आईबीपीएस पीओ के डिस्क्रिप्टिव के ले रही हूँ, आप भी उसका फायदा उठा सकते हैं। Thank you so much.